सब्सक्राइब कीजिए होम मेट सॉलुशन्स को और बेल आइकन को दबाईए हेल्थ टिप्स और होम रेमेडिस सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तो स्वागत आपका होम मेट सॉलुशन्स में फिर एक नए वीडियो के साथ दोस्तो आज कल की बिजी लाइफस्टाइल के चलते अक्सल लोग अपने खान पान और फिजिकल वर्काउट पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे पाते हैं जिसकी वज़े से शरीर का मोटापा और बेट की चर्बी दिन पे दिन बढ़ती ही जाती है इतनी व्यस्त और टेंशन भरी जिंदिगी में वजन घटाने के लिए भोका रहना या डाइटिंग करना हर व्यक्ती के लिए संभव नहीं हो पाता है इसलिए जब भी खाने पीने की बात आती है तो हर व्यक्ती यहीं चाता है कि बिना किसी फिकर के बिंदास खाया जाए और साथ ही दूसरी तरफ शरीर में बढ़ रही चर्बी को खत्म करने के लिए कोई आसान सा उपाय मिल जाए एसी स्थिती में दिन के अलावा अगर रात में भी वजन घटाने का सही तरीका मिल जाए तो शरीर में चर्बी को घटाने की प्रक्रिया में दुगनी रफ्तार मिल जाती है इसलिए आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ रात के समय सोते हुए भी तेजी से वजन घटाने का एक बहुती आसान और ताकतवर घरेलूनुस खा जो कि ना केवल सोते समय आपके शरीर की जमा चर्बी को खत्म करेगा बलकि अगले पूरे दिन के दोरान शरीर को एनरजी याने की ताकत भी प्रदान करेगा तो चलिए जानते हैं इसे बनाना कैसे है इसे बनाने के लिए हमें जरूरत होगी तर्बूच के चिलके, खीरा, हरा धनिया, अदरक, डालचीनी, निम्बू और सेब की इसमें अगर आप चाहे तो सेब की जगा टमाटर का भी इस्तमाल कर सकते हैं जादातर लोग तर्बूच खाने के बाद उसके चिलके फेक देते हैं लेकिन अकसर कई चीज़े जो हम बेकार समझ कर फेक दिया करते हैं हमें पता भी नहीं होता कि वही चीज़े हमारे शरीर के लिए बहुत फाइदेमन होती है और हमारे शरीर में चमतकारी रूप से बदलावला सकती है पूरे तर्बूच में सबसे जादा पोशक तत्व केवल उसके चिलके में ही पाया जाता है इसके अंदर लाइकोपीन और क्लोरोफिल की मातरा अधिक होती है जिससे की हमारे शरीर का खुन साफ होता है और पेट में जबी चरबी बहुत तीजी से कम होती है इसके इतने अधिक फायदे होने के कारण कई लोग इसकी सबजी बना कर भी खाते हैं और बहुत सारे देशों में इसे सलात की तरह भी खाया जाता है इसलिए अगर आप बिमारियों से दूर रहकर अच्छी सहत बनाना और तीजी से वजन घटाना चाहते हैं तो तर्बूज के चिलको को कभी भी न फेके इस ज्रिंक को बनाने के लिए मिकसर में एक कटोरी कटे हुए तर्बूज के चिलको को डाल कर उसमें एक कटा हुआ खीरा चिलके सहीद डाले इसमें खीरा हमें हरे कलर वाला ही लेना है इसके बाद इसमें एक टुकड़ा चिले हुए अद्रक का डाल कर एक कटोरी धनिया मिला है धनिया डालते समय ध्यान रहे कि हमें धनियों की पत्तियों के साथ साथ इसकी टहनियों का भी इस्तमाल करना है इसके बाद इसमें दो चम्मच निम्बू का रस, एक चम्मच दालचीनी का पाउडर और आदा कटा हुआ सेव मिला है फिर इन सारी चीजों को मिकसर में अच्छी तरह चला कर इसका जूस तयार कर ले और फिर इस तयार जूस को अच्छी तरह चान ले इस तरह से ये ड्रिंग तयार हो जाएगी इस ड्रिंक में मौझूद सेब में विटामिन्स, मिनरल्स और डाइटरी फाइबर्स की मातरा अधिक होती है जो कि शरीर में जमा चर्मी को खत्म करने के लिए बहुत फाइदेमंद होती है साथ ही सेब के इस्तमाल से इस ड्रिंक में एक अच्छा फ्लेवर भी आ जाता है अच्छे स्वात के लिए सेब की जगा आप कुछ तरबूच को भी इसमें मिला सकते हैं इस ड्रिंक का शरीर पर पूरी तरह से असर हो इसलिए इसे सही समय पर ही लिया जाना चाहिए और इस ड्रिंक को बनाने के लिए जो सारी चीजे हमने इसमें इसमें इस्तमाल की है उन सभी का इसमें होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जब यह सारी चीजें आपस में मिलती है तो इनका असर दुगना हो जाता है इसमें हमने दालचीनी और निम्बू का इस्तमाल किया है क्योंकि यह दोनों ही शरीर में जमा चर्बी को बिगलाने का काम करते हैं साथ ही तर्बूच के छिलके और खीरा सोते समय भी हमारे शरीर को एनरजी प्रदान करते हैं जिससे नीन में आराम करते समय भी हमारे शरीर का वजन घटा रहता है। इस ड्रिंक को खाना खाने के कम से कम 30 मिनिट बाद लेना है और सोने से कम से कम एक घंटे पहले। साथ ही यह भी बहुत ज़रूरी है कि इसको लेने के बाद कुछ और ना खाया जाए। याने कि यह सोने से पहले सबसे लास्ट में ली जाने वाली चीज होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आप रोजाना दवाईयों का सेवन करते हैं तो इस ड्रिंक को दवाई लेने के एक घंटे पहले या एक घंटे बाद ही पी है। यहाँ जूस अपने आप में एक बहुत पावरफुल ड्रिंक है। इस ड्रिंक को और असरदार बनाने के लिए इसमें पालक के पत्तों को भी एड़ किया जा सकता है। और साथ ही अगर आप चाहें तो रात के अलावा दिन में भी एक बार इस ड्रिंक का सेवन कर सकते हैं। अगर आपका वजन दिन पे दिन बढ़ता जा रहा है और आप इस तरह के और नुस्खों के बारे में जानना चाहते हैं। तो रात के अलावा दिन में भी ली जाने वाली ड्रिंक के लिए हमारे चैनल पर पहले से ही वीडियो मुझूद है। आप उस वीडियो को भी जरूर देखें। में बहुती कारगर सिद्ध हो। लाइक कीजिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो। कमेंट कीजिए अगर आपकी कोई राय या फिर कोई सवाल हो। और शेर कीजिए उन लोगों से जिने इसकी जरूरत है। और अंत में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। और अंत में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भूलें।